बिल्कुल अनामिका, शुरुआत कर रहे हैं। आपको बता दें कि पेरिस ओलंपिक से एक बड़ी खबर आ रही है जहां पर भारत ने पहला मेडल अपने नाम किया है, ब्रॉन्ज मेडल मिला है Manu Bhaker को शूटिंग में। ये आपको हम तस्वीरें भी दिखाएंगे। तो तस्वीरें इस वक्त आप यहां पर देख सकते हैं। पेरिस ओलंपिक में भारत को पहला ब्रॉन्ज मेडल मिल चुका है। शूटिंग में Manu Bhaker को ब्रॉन्ज मेडल मिला। 10 मीटर एयर पिस्टल में पहला मेडल आ चुका है। शूटिंग में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बनी है। 221.7 अंकों के साथ में Manu Bhaker ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। जीत के बाद Manu Bhaker ने कहा भी कि मैंने पूरा ध्यान फाइनल पर फोकस किया था। मैंने हमेशा भगवत गीता पढ़ी है और रिजल्ट पर नहीं ध्यान दिया है, अपने खेल पर फोकस कर रही थी। इसी के साथ आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी Manu Bhaker से बातचीत की है और उन्हें बधाई दी है। तो ये तस्वीरें हम आपको जीत की दिखा रहे हैं। ओलंपिक में पहला मेडल आ चुका है, ये कमाल Manu Bhaker ने किया है। परिवार में इस समय जश्न का माहौल है, मिठाइयां बांटी जा रही हैं, ढोल नगाड़े बजाए जा रहे हैं, परिवार खुश है, एक दूसरे को बधाई दे रहा है और भाकर ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। पीएम ने उनको बधाई भी दी है और 12 साल के बाद ये मेडल शूटिंग में आया है। ये इस वक्त की आपको सबसे बड़ी तस्वीर जो है वो हम दिखा रहे हैं।
और सीधे रुख करते हैं ग्राउंड जीरो पे चलते हैं। हमारी सहयोगी अंजलि जुड़ गई हैं हमारे साथ, बात करेंगे Manu Bhaker के परिवार से भी, जानेंगे कि किस तरीके से जो चुनौती रही Manu Bhaker के सामने, इस बार बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है, पूरा देश गौरव कर रहा है। अंजलि, परिवार के लोग क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है उनके मन में और क्या तैयारी है उनके जश्न को लेकर?
बिल्कुल देखिए हमारे साथ बिल्कुल अनामिका हमारे साथ यहाँ पर उनके माता पिता दोनों ही मौजूद हैं और लगातार इनके यहाँ बधाइयों का तांता भी लगा हुआ है, मीडिया कर्मियों से घिरे हुए हैं। तो सबसे पहले माँ का रिएक्शन, क्योंकि माँ की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या थी जब आपको पता चला कि Manu Bhaker ने ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है?
<laughs> प्रतिक्रिया मैं तो क्या ही बताऊं, मतलब शब्द नहीं है मेरे पास ना, बाहर नहीं आ रहे शब्द निकल के।
हाँ,
<laughs>
और कैसे मोटिवेट किया आपने?
बस मोटिवेट तो मैं गुरुकुल में पढ़ी हूँ, तो संस्कृत पढ़ी है, श्लोक पढ़े हैं, सूक्तियाँ पढ़ी हैं, संस्कृत में ही तो ज्ञान है सब।
तो उसी से ही मोटिवेट किया है। सर आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ ठीक है।
हाँ, तो क्योंकि देखिए लगातार यहाँ पर मीडिया कर्मियों के साथ मौजूद हैं दोनों ही माता पिता, तो एक टाइम ये भी आया था कि जब टोक्यो ओलंपिक में एक लक साथ नहीं दिया था, तो उस टाइम कैसे हैंडल किया था अपनी बेटी को?
जब मनु आई थी एयरपोर्ट पे तो मैं आई नहीं थी लेने, क्योंकि मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं बेटी को किस मकसद से लेने जाऊं, इतनी मेहनत करने के बाद में बेटी आज क्या पूछेगी, मैं उसको क्या ही जवाब दूंगी। क्योंकि जब भी वो बाहर से आती है तो बड़ी खुश होकर आती है हमेशा ना, उसके एक मुस्कुराहट रहती है उसके चेहरे पे, तो मुझे भी उसके चेहरे पे मुस्कुराहट देखने की आदत हो रखी है। जब वो मायूस होकर घर आती है तो मैं फिर उसकी मायूसी को देख करके खुद भी ये होता है यार बच्ची उदास है क्या, क्या कुछ हुआ, मतलब फिर बोलती है मम्मी, वो जहाँ जाती है ना मेडल लेके ही आती है। कुछ दौर ऐसा आया कि जहाँ पे वो खाली हाथ ही घर पे आई है।
लेकिन अब तो भारत की झोली में एक मेडल डाल दिया है।
मम्मी पूछती है, मम्मी मम्मी ऐसा क्या, मतलब क्या हो रहा है मेरे साथ में जो मेडल लिया। मैंने कहा बेटा कुछ ना कुछ तो कमी कहीं है।
बिल्कुल। और पीएम नरेंद्र मोदी ने भी बधाई दी है, इसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
मोदी जी को मेरा दिल से धन्यवाद और मोदी जी को मेरा नमस्ते जी।
तो देखिए लगातार क्योंकि बधाइयों का तांता लगा हुआ है और मीडिया कर्मियों से भी घिरे हुए हैं दोनों ही माता पिता, तो हम देख पा रहे हैं कि किस तरह से एक माँ जो स्ट्रगल करती है अपने बच्चे के साथ साथ, वो उन्होंने साझा किया है हमारे साथ। जी, ओवर टू स्टूडियो।
और इस बीच अंजलि जो बात करी थी परिवार के लोगों से, तो परिवार के लोग भी की भी बहुत अहम भूमिका होती है। जब बच्चे खेलने के लिए बाहर जाते हैं तो परिवार भी एक जंग लड़ रहा होता है, जहां पे बच्चों का उत्साह बढ़ाने के साथ साथ उनके खेल में भागीदार परिवार के लोग भी होते हैं। इस बीच मनु भाकर के पिता क्या कुछ कह रहे हैं, जरा वो भी सुन लीजिए।
हमारे साथ मौजूद हैं मनु भाकर के पिता रामकिशन भाकर जी। रामकिशन जी, बहुत बहुत आपको बधाई, क्योंकि आपकी बेटी ने नाम रोशन कर दिया है और हम सभी का नाम रोशन।
आप देख रहे हो ये मेरे बाल वो हो जाते हैं जब मनु मनु मनु, हाँ, तो it's like ऐसा लगता है कि मनु ने ना देश को एक स्टार्ट दी है, बहुत अच्छी स्टार्ट दी है। एक मेडल से स्टार्ट होती है तो बाकी खिलाड़ियों को भी एक वो मिलता है कि मोटिवेशन मिलता है, और मनु को खुद को भी कॉन्फिडेंस आया है कि वो दोबारा जो है अगले दो इवेंट में अच्छा करने के लिए उसको पूरा जोश आया होगा।
हाँ, अब जोश आए है मनु।
जी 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 जी।
अच्छा, आपकी बात हुई अपनी बेटी से अभी तक?
नहीं नहीं, बात नहीं हुई, उनका फ़ोन बंद है अभी तक।
अच्छा, फोन बंद है तो बात।
कल इवेंट है ना, तो शाम को शायद 2, 4, 5 मिनट मिलते हैं उसको करने के लिए, तो शायद शाम को आएगा।
लेकिन एक बात है कि जब आपकी बेटी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, देश का नाम रोशन कर दिया है, लेकिन जब आपकी बात होगी तो वो पल बहुत इमोशनल होता है। जीत हासिल की है आपकी बेटी ने, फिर से देखिए गिर के उठकर खड़े होना।
तो बिल्कुल आप मनु भाकर के पिता को यहां पर सुन रहे थे, आपको बता देते हैं। और मनु भाकर ने साफ कहा कि फोकस मेरा रहा अच्छे प्रदर्शन को लेकर। और इसी के साथ में चंडीगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं नायब सिंह सैनी, वो यहां पर क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं वो भी आपको सुनाते हैं।
हमारी हरियाणा की बेटी मनु भाकर जी उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूँगा कि उन्होंने भारत के सम्मान को, हरियाणा के सम्मान को, तिरंगे के सम्मान को ऊंचा किया है।
सभी से निवेदन है कि चाय पकौड़ा जरूर लेके जाएं।
उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं मैं देता हूं। और जो मेडलों की झड़ी है इस ओलंपिक गेम में, वो हरियाणा के हमारे सभी खिलाड़ी वो बड़ी संख्या के अंदर लेकर के आएंगे। मैं उन सब के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं।